दोस्तों, आज के वीडियो में समझेंगे कि आपका बालों का डॉक्टर, आपका trichologist वो कौन से आपसे पंद्रह प्रश्न पूछ सकता है आपके बालों की समस्या की तह तक पहुंचने में कि आपको क्या बीमारी है। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। दोस्तों, जब भी आपको बालों की समस्या होती है, आप बाल झड़ने से, गंजेपन से, डेंड्रफ से या बालों की किसी भी समस्या से परेशान होते हैं, तो सबसे पहले आप अपना इलाज अपने घर पर करते हैं, घरेलू नुस्खों को अपनाते हैं, अपनी डाइट की तरफ ध्यान देते हैं, अपने आहार विहार की तरफ ध्यान देते हैं। जब आपको अपनी समस्या का समाधान इन उपायों से नहीं मिलता तब आप डॉक्टर का रुख करते हैं और जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपकी बीमारी तक पहुंचने के लिए आपसे कुछ प्रश्न करता है, जिससे वो जान सके कि आपकी समस्या का मूल क्या है, उसकी जड़ क्या है। तो आज समझेंगे उन पंद्रह प्रश्नों को जो आपका डॉक्टर, आपका trichologist, आपके बालों का चिकित्सक आपसे पूछ सकता है। दोस्तों, ये वो पंद्रह प्रश्न है जो आपका डॉक्टर, आपका trichologist, आपका बालों का चिकित्सक आपसे पूछ सकता है। पहला प्रश्न, हेयर प्रॉब्लम, आपके बालों में क्या समस्या है। दोस्तों, आपका डॉक्टर जानना चाहता है कि आप किस समस्या को लेकर उसके पास आए हैं। आपके बाल झड़ रहे हैं, आपको बालों में डेंड्रफ है, आपको ग्रेइंग की समस्या है या कुछ और। तो यदि आप सही तरीके से अपनी समस्या डॉक्टर को बताएंगे तो उसको समझने में आसानी होगी और आपका इलाज वो बेहतर तरीके से कर पाएगा। दूसरा है ड्यूरेशन, आपको बालों की समस्या कितने लंबे समय से है। यदि आपको बाल झड़ रहे हैं तो वो दो तीन महीने से हैं, छः महीने से हैं, एक साल से हैं या उससे ज़्यादा है। आप सही से डॉक्टर को वही टाइमलाइन बताइए जिसमें आपकी बालों की समस्या शुरू हुई है। तीसरा प्रश्न, यदि आपको बाल झड़ने की समस्या है तो आपके एक दिन में कितने बाल झड़ते हैं। दोस्तों, अमूमन पचास साठ बाल झड़ना और कुछ केस में सौ बाल झड़ना भी नॉर्मल माना जाता है। यदि आपके बाल इससे ज़्यादा झड़ते हैं, सौ, सवा सौ, डेढ़ सौ, दो सौ या इससे भी ज़्यादा, तब ये समस्या की कैटेगरी में आता है। तो आपके डॉक्टर को तभी आपकी समस्या पता लगेगी जब उसको एक एग्जैक्ट आइडिया मिलेगा कि आपके पर डे बाल कितने झड़ते हैं, ये नॉर्मल है या एबनॉर्मल है। चौथा प्रश्न, एरिया इन्वॉल्व्ड। डॉक्टर आपसे पूछ सकता है कि किस हिस्से से बाल ज़्यादा झड़ते हैं या बालों की समस्या आपको किस हिस्से में है। वो आपके वर्टेक्स में भी हो सकती है, वो आपके ओसीपिटल में, सिर के पिछले हिस्से में भी हो सकती है, वो साइड्स में भी हो सकती है, वो आपके फ्रंट में भी हो सकती है। तो जिस जगह पर आपके बाल ज़्यादा झड़ते हैं या जिस जगह पर आपको बालों की समस्या है वही आपको ठीक ठीक से बताना है। पांचवा प्रश्न, हेयर थिनिंग और नोट। डॉक्टर आपसे पूछ सकता है कि आपके बाल पतले भी होते जा रहे हैं। यदि आपको लगता है कि आपके बाल पिछले कुछ समय से डेंसिटी कम होने के साथ साथ पतले भी हो रहे हैं, बालों का डायमीटर भी कम हो रहा है, बालों की थिनिंग हो रही है, तो वो भी आपको स्पष्ट बताना है। छठा प्रश्न, Baldness if any, यदि आपको किसी भी तरह का गंजापन नजर आता है, बालों के बीच में खाली स्पेस नजर आता है, तो वो भी आपको डॉक्टर को बताना है। आप बता सकते हैं कि पिछले छः महीने से आपको इस जगह पर खालीपन नज़र आ रहा है या पिछले पंद्रह दिन से आपको ये जगह खाली नज़र आ रही है। इससे आपके डॉक्टर को पता लगेगा कि ये alopecia एंड्रोजेनेटिका मेल या फीमेल पैटर्न Baldness है, या फिर ये ट्राइकोटिलोमेनिया है, या फिर ये alopecia एरियाटा है। सातवां प्रश्न, आपको कोई बर्निंग, इचिंग, डेंड्रफ या किसी भी तरह की सेंसेशन अगर बालों में है, बालों में आपके खारिश हो रही है, जलन हो रही है या फ्लेक्स दिख रहे हैं या डेंड्रफ नजर आ रही है, वो सारी की सारी बातें आपको अपने डॉक्टर के साथ शेयर करनी है ताकि उसको डायग्नोज तक पहुंचने में आसानी हो। आठवां प्रश्न, स्कार इफ एनी, यदि आपको सिर के अंदर कोई ऐसी जगह दिखती है जो बिल्कुल प्लेन हो चुकी है, जैसी हमारी हथेली होती है जिसे हम स्कारिंग बोलते हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को वो बतानी है। वो किसी चोट का निशान भी हो सकता है या alopecia एरियाटा में जो दो किस्म का होता है, स्कारिंग और नॉन स्कारिंग, उसकी तरफ भी इंडिकेट कर सकता है। तो आपको हर स्थिति के अंदर डॉक्टर के साथ शेयर करना है यदि कोई भी स्कार आपको अपनी स्कैल्प में नजर आता है। नौवां प्रश्न, एसोसिएटेड सिस्टेमिक डिजीज। दोस्तों, यदि आप बालों की बीमारी के साथ साथ किसी और बीमारी से पीड़ित हैं, मान लो आपको कोई बुखार है या आपको पेट की, लीवर की, हार्ट की, रेस्पिरेटरी ऑर्गन की कोई भी दिक्कत है, तो आपको अपने डॉक्टर के साथ शेयर करना है। या पिछले दिनों आपको कोई बीमारी हुई है या आप किसी सर्जरी से गुजरे हैं, तो सारी की सारी चीज़ें आपको अपने डॉक्टर के साथ शेयर करनी है, क्योंकि बालों की बहुत सारी बीमारियां आपकी किसी एसोसिएटेड सिस्टेमिक डिसऑर्डर की वजह से भी हो सकती हैं। दसवां प्रश्न, लाइफस्टाइल न्यूट्रिशन। दोस्तों, आपको अपना जीवन के बारे में, आपका लाइफस्टाइल क्या है, क्या आप भोजन लेते हैं, क्या आपका रहन सहन है, क्या आपकी दिनचर्या है, सभी कुछ डॉक्टर के साथ शेयर करना है। वो आपसे ये प्रश्न अवश्य पूछेगा कि आप खाने में क्या-क्या खाते हैं। इससे वो ये जानने का प्रयत्न करेगा कि कहीं आपको कोई न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी तो नहीं है, क्या आपके सोने उठने का रूटीन ठीक है, क्या आपका स्लीप साइकिल ठीक है, क्या आपको नींद की कमी तो नहीं होती। ग्यारहवां प्रश्न, फैमिली हिस्ट्री। दोस्तों, बालों की समस्याओं में और शरीर की बहुत सारी बीमारियों में फैमिली हिस्ट्री का बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि इससे पता लगता है कि कोई बीमारी अनुवांशिक है या नहीं है। Male pattern, female pattern hair loss के अंदर अक्सर गुणसूत्रों की वजह से Baldness देखी जाती है, यानी आपकी फैमिली में, मदर या फादर की फैमिली में किसी को बालों की थिनिंग रही हो या गंजापन कम उम्र में रहा हो, तो आप में वो आने की संभावना होती है। तो इसलिए फैमिली हिस्ट्री का बहुत बड़ा रोल पैटर्न हेयर लॉस में होता है। इसके अलावा alopecia एरियाटा, ट्राइकोटिलोमेनिया और बहुत सारी बीमारियां जैसे प्रीमेच्योर ग्रेइंग के अंदर भी हेरिडिटरी इन्वॉल्वमेंट देखी जाती है। बारहवां प्रश्न, ड्रग हिस्ट्री। दोस्तों, आप किसी भी तरह की कोई मेडिसिन ले रहे हैं, कोई दवाइयों का सेवन कर रहे हैं, वो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना है, क्योंकि बहुत सारी दवाइयां ऐसी होती हैं जिसके दुष्प्रभाव के चलते भी आपके बाल झड़ सकते हैं या बालों की अन्य समस्याएं पैदा हो सकती हैं। तेरहवां प्रश्न, साइकोलॉजिकल सिम्टम, दोस्तों यदि आपको किसी भी तरह की मानसिक समस्या है, कोई चिंता है, तनाव है, स्ट्रेस है, डिप्रेशन है, एंजाइटी है, वो भी आपको अपने डॉक्टर के साथ शेयर करना है, क्योंकि बहुत सारी मानसिक समस्याओं के फलस्वरूप भी बालों की समस्याएं आ जाती हैं। चौदहवां प्रश्न, menstrual symptoms in case of female. दोस्तों यदि आप महिला हैं तो आपको मासिक धर्म से संबंधित कोई समस्या हो सकती है, आपको हार्मोनल कोई समस्या हो सकती है, आपको फेशियल हेयर यानी हिर्सुटिज्म हो सकता है। तो ये सारी की सारी समस्याएं आपको अपने डॉक्टर के साथ शेयर अवश्य करनी है ताकि उसको डायग्नोज तक पहुंचने में आसानी हो। और दोस्तों पंद्रहवां सबसे अंतिम प्रश्न है हेयर ब्रेकेज। कई बार बाल जड़ से निकलता है और कई बार बाल बीच से टूट जाता है। जब बाल बीच से टूटता है तो कहीं ना कहीं वो जेनेटिक डिफॉर्मिटी हो सकती है, हेयर शाफ्ट डिफॉर्मिटी हो सकती है। यदि आपका बाल बीच से टूटता है तो ये प्रोटीन के कारण हो सकता है या फिर जेनेटिक डिफॉर्मिटी हो सकती है। दोस्तों यदि आप इन सब 15 प्रश्नों का अपने डॉक्टर के साथ सही उत्तर शेयर करेंगे तो निश्चित ही आपके डॉक्टर को मदद मिलेगी आपकी बीमारी के डायग्नोज तक पहुंचने में, और वो बेस्ट ट्रीटमेंट आपके लिए सजेस्ट कर पाएगा। इसके बाद वो आपको बहुत सारे टेस्ट रिकमेंड कर सकता है, ट्राइकोस्कोपी करा सकता है, स्कैल्प बायोप्सी करा सकता है, ट्राइकोग्राम करा सकता है, माइक्रोस्कोपी करा सकता है, अल्ट्रासाउंड करा सकता है और कुछ ब्लड टेस्ट भी। तो वो जानेंगे किसी अन्य वीडियो में। मैं उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको लगता है ये औरों के भी काम आ सकता है तो इसे शेयर अवश्य करें और नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।